डोजिंग यूनिट जो होता है उसके अंदर जो है एक S C R function system आता है, उसके अंदर जो है ये चले जाता है, ठीक है, उसके मेन रिले को ऑन करने के लिए चले जाता है। और दूसरा जो hello guys, I am Ozil, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। सो, आज के वीडियो में जो है मैं बात करने वाला हूँ कि ई एम एस जो हम लोग इंजन मेन रिले बोलते हैं, जिसको E C M main relay बोलते हैं या E C U main relay बोलते हैं, उसका जो power distribution है वो कहाँ कहाँ कनेक्ट हो रहा है उसके ऊपर बात करेंगे। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में जो है क्लच स्विच का मैंने वायरिंग पूरा एक्सप्लेन किया है और मैं बोला था कि ये जो मेन रिले है, ये मेन रिले को ecm से ग्राउंड आता है तब ये ऑन होता है, तब ये वाला जो थर्टी वाला पिन जो है वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो ये नेक्स्ट वीडियो ये आज का है। तो इससे पहले इससे पहले अगर आप ये वीडियो नहीं देखें तो सबसे पहले जाकर जो है इस वीडियो को देख लीजिए। बहुत इन्फॉर्मेटिव है, बहुत मेहनत किया है इस चीज़ के ऊपर, इस चीज़ को आपको समझाने के लिए बहुत टाइम का जो है ये किया है। तो उसको जो है आप यूज़ करिए, उससे आप नॉलेज लीजिए और आपके नॉलेज में जो है बहुत डायग्नोस्टिक्स में जो है बहुत फ़ायदा पहुंचेगा इस चीज़ से। तो चलिए वीडियो को जो है मैं स्टार्ट करता हूं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो है मैं आपको बताऊंगा कि रैमज़ॉन जो है ये रैमज़ॉन डॉट इन ये जो है वेबसाइट है जिसके ऊपर जो है आपको E C M pinouts, I C pinouts, उसके बाद files, D T, D T C off files, imo off file, जो भी ये फाइल आपको चाहिए वो सब जो है आपको अवेलेबल आपको मिल जाएगा। यहाँ से जो है आप बाय कर सकते हैं फाइल्स को और ecm के पिन आउट्स को, रीड राइट कनेक्शन को, गियर के आईसी, गियर ecm, अपना एस एम के, कौन सा कौन सा चीज़ को जो है क्लोन करते हैं उसका कनेक्शन सब आपको जो है यहाँ पर आपको ईजीली जो है मिल जाएगा। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो है हम लोग को ये जानना बहुत ज़रूरी होता है कि कोई भी कार हो उसके अंदर जो है एक बैटरी ज़रूर होता है। जो बैटरी होता है उसका नेगेटिव टर्मिनल जो है हमारा वो कनेक्ट रहता है हमारे चेचिस में, जिसको हम लोग नेगेटिव बोलते हैं। वो पूरे गाड़ी के पूरे बॉडी के चेचिस में जहाँ जहाँ लोखंड है वहाँ पर ग्राउंड अटैच होता है। और ये जो पॉजिटिव होता है, ये पॉजिटिव तो बहुत जगह डिस्ट्रीब्यूट होता है, लेकिन मैं सिर्फ मेन रिले के ऊपर बात कर रहा हूँ, तो सिर्फ मेन रिले का मैं वायरिंग बता रहा हूँ। तो ये एक वायर निकलेगा और जाएगा फ्यूज़ बॉक्स में, जो बाहर आउटसाइड में होता है फ्यूज़ बॉक्स बोनेट के नीचे। उसके अंदर आपको थर्टी एम्पियर का फ्यूज़ दिखेगा और वो थर्टी एम्पियर का फ्यूज़ को क्रॉस करेंगे तो एक जो है मेन रिले के ecm का जो मेन रिले है उसके पिन, मेन रिले के पिन नंबर एटी सेवन में चला जाएगा और एटी फाइव में। जैसा ही ये वोल्टेज जाएगा ये वोल्टेज यहाँ पर रिले में रहेगा और रिले से ग्राउंड ecm से जो है ग्राउंड आउट होगा तो ये ऑन हो जाएगा। ये ग्राउंड आउट होगा तो ये लास्ट वीडियो में जो मैं बताया हूँ कि किस तरह जो है मेन रिले ऑन हो रहा है, तो ये वीडियो जाकर देख लीजिए, ठीक है। तो ये मेन रिले ऑन होगा, वैसा ही जो है ये ट्वेल्व वोल्टेज मेरा यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा। क्या होगा, ये ट्वेल्व वोल्टेज यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा और ये ट्वेल्व वोल्टेज जो है कहाँ कहाँ जाता है। सबसे पहला जो है हमारा ट्वेल्व वोल्टेज ये ऑन होगा तो जाएगा एक दस एम्पियर के फ्यूज़ में, और ये दस एम्पियर का फ्यूज़ जो है दो जगह, ये तीन जगह चला जाएगा। कहाँ कहाँ पे जाएगा, एक जो है हमारा ये cooling fan low, cooling radiator cooling fan relay low, low जो होता है थोड़ा कम स्पीड होता है उसमें चले जाता है। फिर दूसरा जो है मेरा यही जो है मेरा चला जाएगा अपना cooling radiator cooling fan relay high, जो हाई स्पीड में जो ऑन होता है उसके अंदर जो है ये चला जाएगा। किसको, इसके कॉइल को, रिले कॉइल वाले में चला जाएगा ये, ठीक है, ये कॉइल वाले में चला जाएगा जो 85, 86, 86 जो होता है स्विचिंग के लिए। तो इसमें 12 वोल्टेज आ जाएगा, ये ग्राउंड जो है ecm से आएगा इसको ऑन होने के लिए। और बाकी तो आपको पता है 87 और 30 जो है किस तरह से जो है काम करता है। तो ये चीज़ का फंक्शन जो है आपको पता चल गया कि इसमें जो है जो 12 वोल्टेज एक होता है वो मेन रिले वाला आता है। फिर सेम यही वाला 12 वोल्टेज जो है हमारे एसी कंप्रेसर को भी चले जाता है, एसी कंप्रेसर रिले को चले जाता है, जो पिन वाला जो 85 86 जो स्विचिंग के लिए यूज़ में लाते हैं उसको। फिर यही इग्निशन जो है वापस आएगा, यही वाला वोल्टेज मेन रिले वाला, और ये दो दस एम्पियर का टेन एम्पियर टेन एम्पियर का जो है दो फ्यू, फ्यूज़ लगा रहेगा, वो फ्यूज़ में चला जाएगा। और ये फ्यूज़ से जो है हमारे तीन जगह ecm में चले जाता है, तीन जगह जो है हमारे ecm में चले जाता है, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं कि आफ्टर मेन रिले जो 12 वोल्टेज आता है उसको हम लोग बोलते हैं। तो ये मेन रिले ऑन होने के बाद जो 12 वोल्टेज है ये ecm के अंदर भी जाता है, ठीक है। और ecm के अंदर जो है एक दस एम्पियर, दस एम्पियर का जो है एक डायरेक्ट 12 वोल्टेज भी आता है ecm के अंदर, जिसको हम लोग बोलते हैं मेमोरी बैकअप। क्या बोलते हैं हम लोग, मेमोरी बैकअप के लिए बोलते हैं। और एक इग्निशन भी आता है इसके अंदर, ठीक है। तो एक डायरेक्ट हो गया और एक इग्निशन हो गया एक मेन रिले ऑन होने के बाद। उसके बाद जो है एक और यही वाला लाइन जो है हमारा एक और फ्यूज़ बॉक्स फ्यूज़ में जो है कनेक्ट होगा, जो हमारा एक जो है टेन एम्पियर टेन एम्पियर का दोनों ये फ्यूज़ है, दोनों फ्यूज़ है हमारा टेन एम्पियर टेन एम्पियर का एक जो है वाटर पंप में चले जाता है, जो एक्स्ट्रा वाटर पंप होता है, जो अगर कूलिंग एक्स्ट्रा चाहिए तो उसको ऑन करने के लिए जो है इसके अंदर चले जाता है, ठीक है। इसका दूसरा साइड जो हमारा ecm से आता है। और ये तीसरा जो है मैंने नॉक्स बताया है कैन सिस्टम वाला, जो मैं लास्ट वीडियो में बताया हूँ कि ये आ, अपना स्कैनिंग वाला वीडियो अगर आप देखिएगा तो इसके अंदर जो है मैं बताया हूँ कि ये जो नॉक्स सेंसर होता है ये कैन की ज़रूरत, ये कैन पे वर्किंग करता है। तो ये वाला जो नॉक्स सेंसर है इसके ऊपर जो है ट्वेल्व वोल्टेज चले जा रहा है, ये वाला ट्वेल्व वोल्टेज जो इसके ऊपर आ रहा है और एक ग्राउंड जो है रहता है, ठीक है, ये वाला हो गया। फिर यही वाला जो है एक हमारे ट्वेंटी एम्पियर में जो है कनेक्ट हो जाएगा। यही वाला ट्वेल्व वोल्टेज क्या होगा, ट्वेंटी एम्पियर में कनेक्ट होगा। और ये ट्वेंटी एम्पियर जो है एक तो हमारा S C R main relay, जैसे कि अगर बी एस सिक्स गाड़ी है तो एस सी आर जैसा आ, अपना यूरिया डोजिंग यूनिट जो होता है उसके अंदर जो है एक S C R function system आता है, उसके अंदर जो है ये चले जाता है, ठीक है, उसके मेन रिले को ऑन करने के लिए चले जाता है। और दूसरा जो है हमारा ब्रेक स्विच होता है, ब्रेक स्विच जो चार वायर का रहता है उसके ऊपर चले जाता है। फिर फिर ये तो एक बीस एम्पियर के हो गया। फिर ये फिफ्टीन एम्पियर का जो है हमारा फिर से एक स्विच में ये फ्यूज़ में जाता है और फ्यूज़ के थ्रू जो है तीन जगह जाता है यही वाला करंट। एक तो फ्यूल मीटरिंग यूनिट होता है, जो डीजल इंजन में जो फ्यूल मीटरिंग यूनिट होता है उसमें चले जाता है। फिर दूसरा जो है हमारा ग्लो प्लग रिले में, ग्लो प्लग का रिले आता है उसमें चले जाता है। और तीसरा जो है माफ सेंसर, जिसको एच ए एफ सेंसर भी बोलते हैं, hot film hot film mass sensor उसको बोलते हैं, इस तरीके से इसका नाम आता है, उसको अंदर भी चले जाता है। और ये लास्ट वाला जो है हमारा ट्वेल्व वोल्टेज, ये जो है दो में जाता है, जिसको ई जी आर बाईपास बोलते हैं, ई जी आर वॉल जो होता है उसमें चले जाता है। और एक जो होता है फ्यूल टेम्परेचर सेंसर जो टंकी के अंदर होता है उसमें चले जाता है। तो ये सब जो होते हैं कि मेन रिले ऑन होने के बाद जहाँ जहाँ वोल्टेज चले जाता है। और कुछ इसके अलावा जो है कुछ कुछ जगह और भी जाता है जो मुझसे छूट गया है। अगर आपको याद है तो मुझे कमेंट में जो है आप ज़रूर मेंशन करिए कि ये वाला जो मेन रिले वाला जो वोल्टेज है वो यहाँ यहाँ पर भी जाता है, उसको जो है आप ज़रूर मेंशन करिए मुझे, जो मुझसे मुझे जो है उस चीज़ जो है पता चले और लोगों को भी पता चले कि हाँ भाई ये वाला छूट गया है, तो ये इसके अंदर भी यही मेन रिले वाला ट्वेल्व वोल्टेज जाता है। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो आप इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। हर इलेक्ट्रीशियन के पास जो है ये वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि बहुत लोग मेरे पास जो ecm से आते हैं तो जो ecm भेजते हैं मेरे पास लोग ecm भेजते हैं रिपेयरिंग के लिए, तो उन लोग का जो है मोस्टली मैं देखता हूँ फिफ्टी परसेंट इलेक्ट्रीशियन जो है वायरिंग के ही प्रॉब्लम, जैसे कि ये मेन रिले वाला ट्वेल्व वोल्टेज जो है नहीं मिल पाता है, इग्निशन ऑन कर रहे हैं वो मिल जाता है, लेकिन मेन रिले वाला ट्वेल्व वोल्टेज मिल ही नहीं पाता है।
क्यों? क्योंकि जब हम लोग ecm को निकाल के चेक करेंगे तो उसके अंदर वोल्टेज ही सिर्फ दिखेगा, वोल्टेज दिखेगा सिर्फ, ठीक है। उसके बाद जो है ये मेन रिले वाला वोल्टेज नहीं दिखेगा जब ecm repair के। तो इलेक्ट्रिशियन क्या करता है कि वो ध्यान रख लेता है कि हाँ भाई कोई ओके गाड़ी आया तो उसका कपलर निकाल दो, ecm निकाल दो, फिर वोल्टेज चेक कर लो। तो क्या है कि वोल्टेज चेक कर लिए तो जो भी वोल्टेज होता है कितने पिन पर वो लिख के सिर्फ रख लेते हैं या उसको सेव करके रख लेते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता होता है कि मेन रिले ऑन होने के बाद ecm से ही कमांड जाता है, फिर मेन रिले ऑन होने के बाद भी तीन वोल्टेज आता है, तीन पिन में जो है वोल्टेज जाता है, वो चीज़ का जो है पता नहीं रहता है। तो आ, कितना जगह मेरे पास कितनी बार हुआ ऐसा जो आ, कम ecm जो है मैं टेस्ट किया हूँ तो टेबल पे ओके है, लेकिन कस्टमर के सामने बोलते हैं कि चेक लाइट वेक लाइट नहीं आ रहा है, ecm कम्युनिकेट नहीं कर रहा। तो अगर इस चीज़ में अगर प्रॉब्लम रहेगा तो भी आपका ecm कम्युनिकेट नहीं करेगा। जैसा ये देखिए ऐसे ऐसा डैमेज सब बोर्ड सब आता है, जल जाता है पूरा डैमेज डैमेज बोर्ड सब, तो ये सब जो है शॉर्ट सर्किट या बैटरी उल्टा उल्टा लगा दिया तो इसकी वजह से भी ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो गाइज़ बस आज के लिए इतना, सो थैंक यू.